हमारे देश के आदर्णिये ग्रह मंत्री जी एक ऐसे टिपनी करते हैं कि कमल का बटा ने तनी जोड से दबाना करने शाह करें पूड़े इसी वज़ा से आपको आपकी एतनी बेचे नहीं है आपकी एतनी बेचे नहीं है और यह अंदोरन को पूरे मुल्क में भैला हुआ है इस अंदोरन को जिन्दा रखने वाली आप हैं आपको आपना नाम बता दीजेगा अबीबा खातुर तो यह बताईए कि डेड़ महीने से ज़्यादा अर्था गुजर चुका है यहां पर आपके इतजाज के और आपका मुतालबा है कि जो शहरियत के कानून है वो वापत ह है हुकोमत कह रही है कि वो उससे पीछे नहीं हटेंगे तो अब यहां पर बैठी विए काफ़ी अर्था हो गया तो क्या मायूस हो रहा है क्या जजबा है आपका सर जजबा तो अभी बना हुआ है मायूसी तो नहीं है लेकिन हम मुदों सीए को आपस करने की बास नहीं हो तो ये कानून तो फिर उसमें वही है कि रिलीजियस आप जोड़ दीजिये मुझे पहले भी तो हम सिटिजनशिप देते थे उसका भी तो एक्ट था लेकिन इसमें सिर्फ तीन देश को ला करके और एक मुस्मिन रिलीजियस को हटाए गया उससे हमें दुखी है जी मेरा नाम लेडी हिंदुस्तानी ये नाम तो हमारा सबसे बराम हिंदुस्तान की इन्होंने कहा कि इस लड़ाई सिफ शहरियत के नहीं बलके जो आएन में जो तब्दीली की जा रही है ये लड़ाई उसकी आईन के दिफा की है जो सेक्लर कारेक्टर था तो यह लड़ाई आपको मेरे चर पांस मेरे चरके में हमने गुजारा है हमें मेरी माओं ने मेरी दादियों ने यहां पर बहुत सारी तकलिफें उठाई हैं और अभी भी हम तकलिफ उठा रहे हम होस्वाइफ हैं घर का भी काम हमें करना होता है हसमें करना होता है बच्चों को भी देखना होता है पिर यहां पे भी हमें टेम देना होता है, बहुत मैनेज करना होता है, हमें बहुत तकलिफे होती है, लेकिन हम अपने सरकार से हैं कहना चाहेंगे, कि एन रसे सी ए को वो खारिज कर दें, यही हमारा निवी देन है उन से. देखे, शाहिन बाग ने शुरू किया था, जामया के तलुबा ने शुरू किया, और उसके बाद शाहिन बाग के आउरतें यहां निकल के आई, और उसके बाद पूरे मुल्क में इसका असर हुआ, बहुत सारे जगों पर दिमास्टेशन हो रहे हैं, प्रदर्शन हो रहे हैं तो अब इस स्टेश पर लेकिन हुकूमत कहीं पर ऐसा नहीं लग रहा उनकी तरफ से कोई बात करने के लिए नहीं आया वो पीछे हटते वे नहीं महसूस हो रहे हैं तो आखिर ये सिस्थरा कब तक आपका इहतिजाज करा हैगा सच में आज डेड़ महीना का अर्फा गुजर गया है डेड़ महीना से जादा का अर्फा गुजरा है मुझे ये सरकार से इस्प्क्टेशन यही थी कि जी तरीके के दो हजार चौदा के बास से पूरे देश की जो हालात बने हैं लोग ये कह रहते लेकिन हम औरते हैं जिस तरीके से अपने परसनल इसू तेरपल तलाक और थिरी सेवेंटी बाबरी मस्जिद और कई ऐसे बिल पास होते हुए अपने आखों के सामने हमने देखा लेकिन हम उस पर खामोशी अक्तियार किये इसलिए कि देश तूपने ना पा हैं पूरा पूरी दुनिया का एक मजाग बन चुके हैं और पूरा दुनिया ये देख रहा है कि आज इस मुल्क के अंदर हो रहा है जो हमारी संसिक्रिती जो हमारी सब्यता जो हमारे तहजीब जो हमारी सकाफती उसको छोड़ करके हमारी बहने उसको छोड़ कर घर में कि जो बान टूटा हुगा जो जजबाती हो कर यहां सडकों पर आकर बैठने के लिए मजबूर हूई वह रीजन क्या है क्या सरकार इसके लिए जिम्मेदार नहीं है और सरकार यह कि ऐतनी मतलब यहां बैटी हुई हैं, वो किस तकलीफ में है, किस परिशानी में है, यह सरकार की जिम्मेदारी थी, इस तकलीफ को देखने की इस परिशानियों को दूर करने की जिम्मेदारी थी, बजाए इसके उनके लीडरों ने, उनके मंतिरियों ने जिस तरह केलेगेसन लगाया है, ज आप तुक्रे टुक्रे करेंगे आम मुल्क को तोड़े हैं, मुल्क के दुश्मन हैं, गदार हैं, आप जो है वो जिन लोगां को शहरियत देने की बात बहुरी है, उने शहरियत नहीं देना चाहेते हैं, तो क्या कहेंगे आप कि तुक्रे टुक्रे ग THK at Gein ca Saalia एक्चली टुक्डे टुक्डे गैंग यहां नहीं है क्योंकि यहां इस चाहिन बाग में जो लोग ऐसा बोल रहें वो अगर यहां आके देखेंगे तो उनको देखने को भी लेगा कि यह मिनी हिंदूस्तान है यहां हिंदूस्तान के हर कोने से महिलाएं आई हुई हैं पाकिस्तान के जिस आईडिया को 1947 में हिंदूस्तान की जनता भारत की जनता रिजेक्ट कर चुकी है आज दुबारा से उसी तर्श पर एक राश्टर का निर्मान करने का यह लोग प्रयास कर रहे हैं लेकिन हम लोग भारत के लोग इस बात को कभी स्वीकार नहीं कर सकते है यह गालबान हिंदूस्तान की तारीख में पहली बारा ऐसा हुआ है कि जब औरतें ना सिब निकली हैं बलकि वो इसकी लीड कर रही हैं गयादत कर रही हैं तो क्या यह जो जो मुस्लिम औरतें हैं उनमें एक आप तबदीली देख रही हैं एक एक कांशिसनेस उनके अंदर बीडार क्लास होते थे वह यही बोल के रहे जाते थे कि इंशाला जरूरा आएंगे कि उनको कब आओगे कब आओगे लेकिन हमें विश्वास था कि जामिय एक दिन जरूर आएगा और वह क्योंकि अब पहली बार ऐसा हुआ है कि हिंदूस्तान के जो सम्विधान है और सम्विधान की जो मूल तत्व है वो है सेकुलरिजम इस सेकुलरिजम के उपर प्रहार हो रहा है और वो प्रहार इस देश की जनता नहीं सहेगी और ये सबसे बड़ा प्रहार है क्योंकि इस देश की परमपरा ये रही है कि यहां ये एक ब्यूटी है इंदुस्तान की ये गुलदस्ता है जहां सब तरह के लोग है latest beauty को कोई भी खतम करेगा इस सुंदरता को कोई भी खतम करेगा तो यह हम इसका सहन नहीं करेंगे अगर इ मशले कुछ दिनों से मुसल्सक कुछुने की बात होती रहती कभी कुछ पिस्टॉल डेके आजाता या कभी कुछ मसले पैदा हो रहे हैं यह बड़ा पूरा हम तरीके से चल रहा था आपका जो कुरा मजाहरा लेकिन अब यह सब परेशानिया हुरे ही महाहbayर कोशिश तो की झा रही है पर हम लों कहरे हैं का वोग हम लोग करने हे हैं ये माईं यह बात हैं mixer बहुत सारी है उन달 बच्चे बच्चे हैं। बहुそう लोग यह के रहे हैं कि बच्चों को लाने जैना उनके ऊपर बुरी आसर पता है। बच्छोному उख्यद deficit together. deva सब झायभ़े को अगर में छोने हैं ुचछे तनहें लरेंगे उनको पूल देखेगा तो यह हमारी मजबूरी है जो माय अपने बच्छों को लेकार है यह मुझे को इसमार पाँ आपके प्रोड़ा हैं । बच्छे जो गरीब हैं जो छोटे तक्वे के लोग हैं जो लोग बाहर पर राते हैं जुगी में राते हैं उन्हों का क्या होगा जिनके बार में बहगे जिनके घड़ों में आग लगे जल गे वो लोग कहां से दे पाएंगे पुरू शाहिन जी बताएं कि ये एक जमूरी मुलक है और आईन अभी तक एक जमूरी आईन है इसका तो इसमें क्या उमीद नहीं है आपको कि इस तरह के हालात नहीं हो पाएंगे और इस तरह की कोई तफरीक डिस्क्रिमिनेशन किसी शहरी के साथ नहीं होगा जब हमारा मुलक जमूरी मुलक है तो हमें फैसले लेने का अधिकार है जो आज हमें यहां बैठे हुए हैं और समीदानिक तरीके से जो हमारा राइट समीदान हमें देता है जो हमारा राइट है जिस आधिकार होने के नाते हम यहां पर बैठे हुए हैं और इसको इलीगल लिए जिस तरीके के कोश्षश है हो रहे हैं आपर जिस तरीके से दस दिन से यहतनी पूरजोर टाकते लगाई जा रहे हैं क्या ये जो है सरकार तक पहुचら ही है कि आज जियद – बहने –हीं बैटी हुई हैं आप तो मुखालिफ हैं और आप जो है मुलक के खलाफ हैं मुलक के मुफाद के खलाफ हैं अगर देश के उपर कुछ होता है सम्मिधान पर हमला होता है जब हमारी जमूरियत खतरे में अगर होती है तो आवाज उठाना क्या गलत है क्या हम इस देश के बाज़त शहरी है इस नागरी खूने के नाते हमारी जिम्मेदारी है कि अगर तूटने के कागार पर कोई ऐसा कर रहा है तो हम उसको बताएं यह जताएं और अगर नहीं होता है तो हम आवाज उठाएं पुर्जोर तरीके से यह हमारा राइट है और जब तक हमारे जान में जान रहेगी इसको हम क आरे कोई नुमाइंदाओं का आए बात करें हमसे और अगर नहीं तो अपने लोग सबारा सबार से वहां आलाउंज करें अथेंटिक लेबल पर आलाउंज करें ताकि हमारे बैने सटिस्फाई हूं जी रेतु जी बताएं कि मुल्की फजा बहुत खराब की जा रही है या हो सर यह जो CAA लेकर आये थे इनका मसला यही था क्योंकि जितना भी देश में राइट्स होंगे हिंदू और मुस्लिम क्योंकि इनको लगता था कि मुसलिम लोग CAA का विरोध करेंगे क्योंकि मुसल्मानों को इन्होंने चोड़ दिया है और हिंदू इसके सपोर्ट में आए तो इस तरीके का पूरा जो माहल था इनको पूरा विश्वास था इस देश की जनता पर कि ये लोग आपस में लड़ेंगे लेकिन ये जनता वो नहीं है जो मोदी जी और हमिश्या सोच रहे हैं ये जनता जो है वो भगत सिंग की कि खून का रिष्टा है हम लोगों के साथ योगि जब भगत सिंग जेल में थे तो उनसे पूछा गया था कि आपके रिष्टेदार आपसे मिलने नहीं आरे तो भगत सिंग ने कहा था मेरे जो रिष्टेदार है वो है जिनके साथ मेरा खून का रिष्टा है जो इस रास्ते पर मुझसे पहले चले गए और शहीद हो हशता है मोदिजी भारत के जंता को नहीं समझ सकते और ये जो CAA और NRC लेकर आये हैं इसने देश की जंता को बाटने की वजय कर दिया है हम यहाँ पर Łण्वने से हमें लग ही नहीं रहा है कि हम एल्यों के बीच में जिनके बीच में हम कभी नहीं रहे इतना हमें इतना मतला अराम से हम लोग रह रहे हैं इतने सुरक्षा से हम लोग रहे हैं इतना घर जैसा लग रहा है और बहुत नजदीक आए हैं हिंदू भी मुस्लिम भी सिक्व इसायी भी तो यह जो माहल खराब करने का सोचा था उल्टा हो गया हम एक हो गये हैं क्या स्री मुसलिम्स हैं या दूसरे लोग भी हैं, हिंदू, दूसरे मध़ब के लोग मुझे कहते हुए बहुत ही फक्र है इस बात का है कि आज जिस तरीके से यह जो साइज ने सोचा नहीं होगा हमारे जो है आमिस साइज यह ने सोचा भी नहीं होगा आज उनके गले के हंड़ी यह बन गई है ना वो निगल पा रहा है ना होगल पा रहा है तो मुझे इस बात का इतना फक्र है कि जो हमने बर्सों में सोचा था कहीं हमें तसौर में हमारी यह बात थी और हम यह जानते थे कि एक तो है आज आप देख रहे हैं कि इस मंच के अंदर हिंदू मुस्लिम सीख हिसाई तो हैं पूरा देश मतलब जो मतलब हम आगर आप करते हैं तो मानों उनको दर्द होता है और यह कहते हैं रात दिन यहां महिला जिसे मैंने कभी यह नहीं इस इस्पेक्ट नहीं मुझे थी कि हमारी हमारी महिला हैं हमारी जो हिंदू महिला जो दूर से आ रही हैं यानि दूसरी स्टेट से आ रही है हमने जोची थी कि जमीन पर बैट करके और इस तरह से रात गुजारेंगी और जब हमने उन से ये कहा कि बहन आपको तकलीफ हो रही है आप चलिए हम कहीं दूसरी जगह इंतिजाम करा दें मैं ये कहते हूं कि मुझे हैरत औ हैरानी आज उनकी बात पर वो कहरे बीस दिन की बच्ची छे महीना की बच्चा लेकर बैटी थी तो उन्होंने क्या जवाब दिया उन्होंने कहा नहीं आज हम इसलिए बैटें यहां पर ताकि उनको ये खबर हो जाए कि हम एक साथ हैं औ अमिश्या ने जो ये कानून लेके आए हैं आज आप जानते हैं कि ये लोग हर लेवल पर ये लोग फेल हो चुके हैं रोजगार देने में 45 सालों का रिकॉर्ड तूट चुका हैं बहंगाई की दर आप देख रहे हैं जो हमारा जीडीपी है वो कहां जा चुका हैं आप द ला रहे हैं जिस से कि ये सारी समस्था बुल जाएं और बूल भी गाएं आज तो बिलाटकार हो रहे हैं हर घंटे बलातकार हो रहे हैं वह कहां लगा दिया है हमें जो अपने जाया जदिकारों के लिए लड़ना चाहिए हम सब भूल गए है हमें रोजगार के लिए लड़ना चाहिए हमें शिक्षा के लिए लड़ना चाहिए पर क्राइम के खिलाब भी हम आवाज उठा रहे हैं वो कितना भी भूलवाना चाहे हम भूलेंगे नहीं कि बच्चियों के साथ मोधी जी आप ये बोलके आये थे कि बहुत हुआ महिलाओं पर वार अब की बार मोधी सरकार लेकिन आपने महिलाओं को सुरक्षा नहीं दी सब्सक्राइब करें आपको पता ही नहीं है यह है भी या नहीं यह थे सवाल वार वार कटाइब लेज सब्सक्राइब और e किसपैं कि नाख्री तक देने का कानून प्लीज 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 अनाम बता दीजिए माई ने में सोफिया सोफिया परवीन आई रिसाइट शाइनबाग उनी हमारे जो फंडमेंटल साइट से यह हम उसके लिए लड़ रहे हैं ठीक है आप होते कौन है आप आपको किसने इतना राइट दिया हमेशा जी से मैं बहेगा कहां से तो आप सिफ बात करते हैं कि कैसे हम हिंदु कैसे लड़ाएं कैसे लड़े लेकिन इनको बात यह समझ में आ गई है सर कि हम लोग यूनिट यूनाइट है के डिएड़ महीने से ज्यादा आर्था हो चुका है आपके जजबे कहां तक हैं कितनी ताकत है क्या आप लोग अपनी लड़ाई जारी रखेंगे या किसी जारी है सर और जारी रहेगी जारी रहेगी जारी रहेगी सर मैं आपको एक बात बताना चाहती है यह चाहते हमें हमें तोड़ना हमें दफन करना हम दफन होंगे हम बहार बनके वापस आएंगे हम बहार बनके वापस कउने में और मैं यह चाहरए हूगा है उनको तख democracy करため bisog को फ़ेग您 कर रहे हैं भाष नससक्ट करुए में धिर्जय को सब्रसुत कर रहे हैं विले हैं गया वह जारी रहे हैं जड़ नहीं त مش though you get hard में चलबाए देश की राज़ानी के कोने में और उसके बारे में देश के आधर्णिया ग्रहमंत्री जी ऐसी टिपनी करते हैं कि कमल का बटा ने जोर से दवाना काम मतले यह लोग कहते हैं कि भारत यहां बहरत माता बैठी हुए उसी को करण्ट लगा रहे हैं जाम इसे करेंगे कि पद की गरिमा को ही उन्होंने तोहिन किया है यहां पर बटन अब मैं कहना चाहती हूं मैं मिसाज जी से ये कहना चाहती हूँ कि ये बटन यतनी तेज से दब चुका है कि करंट आपको नजर आने लगा और खमज में आने लगा है साइद ये बॉकलार साफ देखी जा रही है इसी वज़ा से आपको आपके यतनी बेचैनी है और ये बटन सही जगह पर दबे कभी और तुम्हें दीखे कभी और ये जब तक जब तक हम नहीं ठकेंगे जब तक तुम्हारा आसवासल कोई नहीं आ जाता है हमारी ये लीगल लड़ाई है और हमारे ये राइत है ना कल हम रुके थे ना आज हम रुके गें ना कल हम दरेते ना आज हम दरेंगे